हेलो प्यारे बच्चों, एक बार फिर आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली बारह दशमलव तीन के प्रश्न संख्या छः से। प्रश्न संख्या एक से पाँच तक हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, तो आइए प्रश्न संख्या छः को पढ़ते हैं। इन व्यंजकों को सरल कीजिए तथा इनके मान ज्ञात कीजिए जब x का मान दो है। यहाँ पर हमें व्यंजक दिए हुए हैं, इनको सरल करके हमें इनका मान निकालना है और x का मान दो रखना है इसके अंदर। जहाँ पर x है वहाँ पर x का मान दो रखेंगे। तो आइए एक एक पार्ट को हम अच्छे से सॉल्व करते हैं। फर्स्ट पार्ट को करते हैं, x जमा सात जमा चार गुणा x घटा पाँच, x का मान हमें दो रखना है। इसको हल करेंगे पहले, x जमा सात, चार की गुणा करेंगे अंदर दोनों के साथ, चार गुणा x चार एक्स, चार गुणा पाँच बीस। थोड़ा हल कर लेते हैं इसको। X और चार एक्स हो जाएगा पाँच एक्स, सात घटा बीस घटा के तेरह। अब x का मान दो है, x का मान दो इसमें रखेंगे, x बराबर दो रखने पर जहाँ पर x है वहाँ पर दो रख देंगे। पाँच x घटा तेरह था हमारे पास, ये हो जाएगा पाँच गुणा x यानी दो घटा तेरह, पाँच गुणा दो दस, दस घटा तेरह घटा के तीन हो जाएगा। जहाँ पर x था वहाँ पर हमने दो रख दिया, क्योंकि दिया हुआ है इस प्रश्न के अंदर कि जब x का मान दो है तो इसका मान ज्ञात कीजिए। अगला पार्ट है, तीन की गुणा करेंगे पहले x के साथ, तीन एक्स जमा तीन की गुणा दो के साथ छः जमा पाँच एक्स घटा सात, ये हो जाएगा तीन एक्स जमा पाँच एक्स आठ एक्स, छः घटा सात घटा का एक, एक्स बराबर दो रखने पर x का मान दो इसके अंदर रखेंगे तो हमारे पास आठ एक्स घटा एक बराबर हो जाएगा आठ गुणा दो घटा एक, सोलह घटा एक पंद्रह हो जाएगा। थर्ड पार्ट है, छः एक्स जमा पाँच की गुणा एक्स के साथ पाँच एक्स, पाँच की गुणा माइनस दो के साथ माइनस दस। हल करेंगे इसको, ये हमारे पास है बराबर होगा छः एक्स जमा पाँच एक्स ग्यारह एक्स घटा दस, एक्स बराबर दो रखेंगे इसके अंदर भी, ग्यारह एक्स घटा दस बराबर हो जाएगा ग्यारह गुणा एक्स यानी दो घटा दस, ग्यारह गुणा दो बाईस घटा दस, ये आएगा बारह।
फोर्थ है, यहाँ पर एक्स का मान दो रखेंगे, हम पहले इसको हल कर लेते हैं। चार गुणा दो एक्स आठ एक्स, चार गुणा एक चार जमा तीन एक्स जमा ग्यारह, आठ एक्स जमा तीन एक्स ग्यारह एक्स, चार घटा का है ग्यारह जमा का है, जमा के सात। एक्स का मान दो रखेंगे क्योंकि हमें इसका मान एक्स के बराबर दो लेके निकालना है। तो ये हमारे पास ग्यारह एक्स जमा सात था, ये हो जाएगा ग्यारह गुणा एक्स दो जमा सात, बाईस जमा सात उनतीस। तो इस प्रकार हम चारों पार्ट को आसानी से हल कर सकते हैं। प्रश्न संख्या सात है, इन व्यंजकों को सरल कीजिए तथा इनके मान ज्ञात कीजिए जब x बराबर तीन और a बराबर माइनस एक और b बराबर माइनस दो है। अब इस प्रश्न में बच्चों हमारे पास तीन चर राशियाँ अलग अलग हो सकती हैं, x हो सकता है, a हो सकता है और b। तो जहाँ x है वहाँ तीन रखेंगे, जहाँ a है वहाँ माइनस एक रखेंगे और जहाँ b है वहाँ पर माइनस दो रखेंगे। पहला भाग है तीन एक्स घटा पाँच घटा एक्स जमा नौ। तो बच्चों जहाँ पर x है वहाँ पर हम रख देंगे तीन, तो तीन गुणा x यानी तीन घटा पाँच घटा x यानी तीन जमा नौ, तीन गुणा तीन नौ घटा पाँच घटा तीन जमा नौ। अब यहाँ पर देखो जमा वाले हैं नौ और नौ अठारह, घटा के हैं पाँच घटा के तीन, तो घटा के हो जाएंगे आठ, अठारह घटा आठ दस आएगा। सेकंड पार्ट है दो घटा आठ एक्स जमा चार एक्स जमा चार, जहाँ पर एक्स है वहाँ पर तीन रखेंगे, दो घटा आठ गुणा एक्स यानी तीन जमा चार गुणा एक्स तीन जमा चार, दो घटा आठ गुणा तीन ये हो जाएगा चौबीस जमा चार गुणा तीन ये हो जाएगा बारह जमा चार, ये हमारे पास आ जाएगा दो जमा बारह चौदह और चार अठारह जमा के घटा के चौबीस, तो घटा के बचेंगे यहाँ पर छः, चौबीस में से अठारह गए छः, घटा चौबीस का निशान घटागा तो घटा के बचेंगे। थर्ड पार्ट है तीन ए जमा पाँच घटा आठ ए जमा एक, ए का मान यहाँ पर एक्स नहीं यहाँ पर ए है, तो यहाँ पर चार हमारा ए है तो हम ए का मान रखेंगे माइनस एक, तीन गुणा ए यानी माइनस एक जमा पाँच घटा आठ गुणा ए माइनस एक जमा एक, तीन गुणा माइनस एक माइनस तीन जमा पाँच घटा आठ गुणा घटा एक, घटा और घटा गुणा आपस में हो तो जमा हो जाते हैं, तो जमा का आठ हो जाएगा जमा का एक, अब यहाँ पर देखो बच्चों, आठ भी जमा का है, एक भी जमा का और पाँच भी जमा का, जमा के हो जाएंगे चौदह, घटा का तीन, तो ये हमारे पास बच जाएगा ग्यारह। चौथा पार्ट है दस घटा तीन बी घटा चार घटा पाँच बी। यहाँ पर हमारे पास चर है बी, तो बी का मान रखेंगे माइनस दो। दस घटा तीन गुणा बी माइनस दो घटा चार घटा पाँच गुणा बी माइनस दो, ये आएगा हमारे पास दस घटा तीन गुणा घटा दो जमा के छः घटा चार घटा पाँच गुणा घटा के दो गुणा में आपस में ये घटा के दो और घटा के पाँच जमा के दस, घटा गुणा घटा जमा हो जाता है। दस जमा दस बीस और छः छब्बीस जमा के हैं, चार घटा के बाईस बच जाएंगे जमा के। पांचवा भाग है दो ए घटा दो बी घटा चार घटा पाँच जमा ए। यहाँ पर हमारे पास चर ए और बी दोनों हैं, तो ए का मान माइनस एक रखेंगे और बी का मान माइनस दो रखेंगे। दो गुणा ए माइनस एक घटा दो बी माइनस दो घटा चार घटा पाँच जमा ए, ए का मान माइनस एक। ये हमारे पास आएगा दो गुणा माइनस एक माइनस दो, फिर है माइनस दो गुणा माइनस दो, ये गुणा में आपस में माइनस माइनस जमा चार घटा चार घटा पाँच, फिर है जमा गुणा में माइनस एक, जमा और घटा गुणा में है तो घटा का एक, ये हो जाएगा चार जमा चार घटा कट जाएगा, घटा का दो घटा के पाँच घटा का एक, तीनों ही घटा के हैं तो ये हो जाएगा आठ घटा के आठ, ये हमारा आंसर होगा। यहाँ पर बच्चों इस प्रश्न के अंदर हमें पहले समीकरण को सरल भी करना था और फिर उसमें मान रखने थे, हमने यहाँ पर सीधा मान रख दिया, तो इसको आप सरल भी कर सकते हैं। सरल के लिए बिल्कुल आसान है। देखो यहाँ पर पहले आप इनको मान रखने से पहले थोड़ा सा सरल कर लो इसको। फर्स्ट पार्ट में था तीन एक्स घटा पाँच घटा एक्स जमा नौ, इसको थोड़ा सा हल करेंगे हम तो ये हमारे पास हो जाएगा तीन एक्स घटा एक्स दो एक्स घटा पाँच जमा नौ यानी कि जमा के चार, तो ये हो जाएगा। थोड़ा सरल कर सकते हैं इसको। फिर इसके अंदर आप यहाँ से आप सीधा एक्स का मान रख दो तीन और फिर इसको हल कर लो तो भी ये दस ही आएगा। तो आप इस तरह भी कर सकते हैं, इसको थोड़ा हल करके फिर यहाँ पर एक्स का मान आप रख सकते हैं। इसमें आप रख दो एक्स का मान तीन, तो ये हो जाएगा हमारा एक्स का मान अगर तीन रखेंगे इसके अंदर तो दो गुणा एक्स यानी तीन और जमा चार, दो तीन छः और चार दस, तो भी ये दस ही आएगा, लेकिन थोड़ा इसको पहले में सरल करना पड़ेगा, क्योंकि प्रश्न में मैं ये दे रखा है पहले सरल करो फिर मान रखो, तो थोड़ा पहले सरल कर लेना फिर इसके अंदर मान रख लेना। जैसे ये वाला सेकंड पार्ट है, दो जमा चार छः हो जाएगा, घटा के आठ एक्स जमा के चार एक्स घटा के चार एक्स। अब इसके अंदर आप एक्स का मान तीन रख लो तो ये हमारे पास माइनस के छः ही आएगा। इसी प्रकार नेक्स्ट था, इसमें भी आप थोड़ा हल कर सकते हैं। पहले तीन ए घटा आठ ए, ये हो जाएगा घटा के पाँच ए, पाँच जमा एक छः, तो ये इसका सरल रूप हो जाएगा। अब इसके अंदर आप ए का मान माइनस एक रख सकते हैं तो भी आंसर ग्यारह ही आएगा। चौथे में दस घटा चार छः हो जाएगा, तीन बी घटा पाँच बी, दोनों घटा के तो घटा के आठ बी, ये इसका सरल रूप हो जाएगा। अब इसमें बी का मान आप दो रख दोगे, सॉरी माइनस दो, तो ये बाईस ही आएगा। यहाँ पर दो ए जमा ए तीन ए, फिर है दो बी घटा दो बी घटा चार घटा पाँच घटा के नौ, ये इसका सरल रूप हो जाएगा। अब इसके अंदर आप ए और बी का मान रख दो तो हमारे पास वही माइनस आठ ही उत्तर आएगा। प्रश्न संख्या आठ है, यदि z बराबर दस है तो z की तीन घटा तीन गुणा z माइनस दस का मान ज्ञात कीजिए। सेकंड पार्ट, यदि p बराबर है माइनस दस तो p स्क्वायर घटा दो p घटा सौ का मान ज्ञात कीजिए। यानी यहाँ पर हमें सिर्फ क्या करना है, जहाँ पर z है वहाँ पर मान रख देंगे दस और जहाँ इसमें p है वहाँ पर रख देंगे माइनस दस और इसको हल करेंगे। यहाँ पर पहले थोड़ा सरल कर लेते हैं इसको। ये हो जाएगा हमारे पास z की तीन घटा तीन की गुणा करो z के साथ तीन z, फिर घटा के तीन गुणा घटा के दस जमा के तीस, क्योंकि यहाँ पर माइनस तीन है, माइनस तीन की गुणा z के साथ माइनस तीन जेड और माइनस तीन की गुणा माइनस दस के साथ जमा के तीस। अब यहाँ पर z जहाँ पर है वहाँ हम दस मान रख देंगे इसका, तो ये हमारे पास हो जाएगा बराबर z की जगह दस घटा तीन गुणा दस जमा तीस। इस समीकरण में जहाँ पर भी, इस व्यंजक में जहाँ पर भी z था वहाँ पर हमने दस रख दिया है। दस की घात तीन, दस गुणा दस गुणा दस घटा तीन गुणा दस तीस जमा तीस, ये कट जाएगा। दस गुणा दस गुणा दस हो जाएगा एक हज़ार। यही हमारा आंसर होगा। यहाँ पर हम मान रखेंगे p का घटा दस, p की दो घटा दस की घात दो घटा दो गुणा p यानी माइनस के दस घटा सौ, ये आएगा हमारे पास घटा दस का वर्ग घटा दस गुणा घटा के दस, दो बार गुणा हो जाएगी, घटा दो गुणा घटा दस घटा गुणा घटा जमा दो गुणा दस बीस घटा सौ।
अब घटा दस गुणा घटा दस, घटा गुणा घटा जमा हो जाएगा, दस गुणा दस सौ हो जाएगा, जमा बीस घटा के सौ, सौ से सौ कट जाएगा, प्लस का एक माइनस का है, तो ये हमारे पास बचेगा बीस। प्रश्न संख्या नौ है, यदि x बराबर जीरो पर दो एक्स की दो जमा x घटा a का मान पाँच के बराबर है तो a का मान क्या होना चाहिए। बच्चों ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। इसमें हमें क्या दिया हुआ है कि x का मान जीरो पर इसका मान पाँच के बराबर है। हम पहले x का मान क्या रखेंगे, जीरो, और फिर इसको हम रख देंगे बराबर किसके, पाँच के। वहाँ से हमें a का मान निकालना, a चर का मान। बहुत आसान है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण। X बराबर जीरो के ऊपर हमें इसका मान, इस व्यंजक का मान पाँच के बराबर दिया हुआ और हमें a का मान है वो ज्ञात करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, x बराबर जीरो इसके अंदर रखेंगे, समीकरण व्यंजक के अंदर x बराबर जीरो रखने पर ये हमारे पास हो जाएगा, यानी कि दो एक्स की दो जमा x घटा a बराबर होगा x का मान जीरो रखने पर दो गुणा x यानी जीरो का वर्ग जमा x यानी जीरो घटा a। ये हम थोड़ा हल कर लेते हैं, दो गुणा जीरो का वर्ग जीरो जमा जीरो घटा a, ये हो जाएगा दो गुणा जीरो जीरो, क्योंकि जीरो की किसी के साथ भी गुणा करेंगे हम तो जीरो हो जाता है, जमा जीरो घटा ए, ये हो जाएगा जीरो जमा जीरो जीरो, जीरो घटा ए, या इसको हम लिख सकते हैं घटा का ए। अब बच्चों दिया क्या हमें कि इसका जो मान है, इस व्यंजक का मान x बराबर जीरो लेने पर किसके बराबर है, पाँच के। तो इस व्यंजक का मान x बराबर जीरो रखने पर हमारे पास किसके बराबर आया है, माइनस ए के बराबर, तो ये बराबर हो जाएगा पाँच के। तो यहाँ से a बराबर हो जाएगा माइनस पाँच। इसको समझना बच्चों, ये दिया हुआ कि x बराबर जीरो रखने पर इसके अंदर जो मान आएगा वो पाँच के बराबर आना चाहिए, पाँच के बराबर होगा। तो हमने इसके अंदर x का मान क्या रख दिया, जीरो हल कर लिया, ये हमारे पास आ गया माइनस ए, और ये दे रखा पाँच के बराबर, तो बराबर हो गया पाँच, यानी माइनस ए जो आया हमारे पास ये इसी व्यंजक से आया है x बराबर जीरो रखने पर, तो बराबर रख दिया हमने पाँच के, घटा का a बराबर पाँच है तो a बराबर होगा घटा के पाँच। आप दोनों तरफ क्या कर सकते हैं, माइनस से गुणा कर सकते हैं, इधर भी माइनस से गुणा, इधर भी माइनस से गुणा, तो इधर प्लस हो जाएगा, इधर माइनस।
प्रश्न संख्या दस है, व्यंजक दो गुणा ए की दो जमा ए बी जमा तीन घटा ए बी को सरल कीजिए और इसका मान ज्ञात कीजिए जब ए बराबर पाँच हो और बी बराबर माइनस तीन हो। पहले बच्चों में इसको थोड़ा सा सरल करना है और फिर इसमें ए की जगह पाँच रख देंगे और बी की जगह घटा के तीन रख के इसका मान निकाल लेंगे। थोड़ा पहले व्यंजक को सरल कर लेते हैं। दो की गुणा करेंगे इन ब्रैकेट के अंदर जो भी है दोनों के साथ, दो की गुणा ए के ए स्क्वायर के साथ दो ए स्क्वायर जमा दो की गुणा ए बी के साथ दो ए बी जमा तीन घटा ए बी। अब इसको हल करेंगे ए बी जमा का, क्योंकि ये ए बी दो जमा के हैं, ये ए बी एक घटा का है, तो ए बी बचेगा एक जमा का और जमा में बच गया साथ में तीन। इसको हमने सरल कर लिया। अब जहाँ पर ए है वहाँ पर रखेंगे हम पाँच और जहाँ बी है वहाँ रखेंगे माइनस तीन। तो इसके अंदर मान रखते हैं दो ए की दो जमा ए बी जमा तीन बराबर होगा ए बराबर पाँच और बी बराबर माइनस तीन लेने पर दो गुणा ए का वर्ग यानी पाँच का वर्ग जमा ए गुणा बी पाँच गुणा बी है माइनस तीन जमा तीन, ये हो जाएगा दो गुणा पाँच का वर्ग पच्चीस, पाँच गुणा माइनस तीन, क्योंकि ए गुणा बी था ना, तो पाँच गुणा माइनस तीन माइनस के पंद्रह जमा तीन, ये हो जाएगा दो गुणा पच्चीस पचास घटा पंद्रह जमा तीन, पचास और तीन तिरपन घटा पंद्रह अड़तीस, यही हमारा आंसर होगा। तो बच्चों ये प्रश्नावली कंप्लीट होती है। उम्मीद करता हूँ आपको सभी सवाल अच्छे समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।